अभिनंदन है जी सभी का KRISHAV ART पर। आज हम आपको वही वाला डिज़ाइन फिर बनाना बताएंगे, क्योंकि वो डिज़ाइन बहुत अच्छा बना था और उसके साथ के हमने छः सात suit बना दिए हैं। और इसमें हम आपको ब्लू कलर और लाइट ब्लू कलर का कॉम्बिनेशन दिखाएंगे कि जैसे हमने बाहर वाली साइड लाइट ब्लू कलर लगाया है और बीच वाली साइड है जो वो हमने डार्क ब्लू कलर लगाया है। और इसी तरह से हमने सारी पत्तियां बना लेनी है। जैसे हम हर वीडियो में आपको ये वाली शेडिंग बताते ही हैं पत्तियों में, और पत्तियों में ये वाली शेडिंग ही अच्छी लगती है और इसी से पत्तियां बहुत सुंदर बनती हैं। और वैसे तो और भी कई शेडों से बन सकती हैं पत्तियां, पर नेचुरल पत्तियां इसी से अच्छी लगती हैं, जैसे नेचुरल दिखाई देती हैं। इसी तरह हमने ये जो पत्ती बना रहे हैं इसमें हमने ये मुड़ी हुई पत्ती दिखाई दे रही है आपको, जैसे वाइट कलर ऊपर वाली साइड है और नीचे वाली साइड है जो पत्ती के वो डार्क ब्लू कलर है। और ये जो कलर हैं ये इसमें दिखाई दे रहे हैं वाइट, लेकिन ये कलर जो है ये लाइट ब्लू कलर है और डार्क ब्लू कलर है। और इसी तरह से हमने सारी पत्तियां बना लेनी है। दो तीन पत्तियों में हमने बाहर वाली साइड डार्क ब्लू कलर लगाया है और दो तीन पत्तियों में हमने अंदर वाली साइड ब्लू कलर लगाया है, ताकि वो पत्तियां जो है अलग-अलग दिखाई दे सकें। और इसी तरह से हमने जो पत्तियां टहनियाँ हैं वो बनाई हैं और रेशे भी हमने किसी पत्ती में जो बीच में डार्क है उसमें लाइट पत्ते रेशे बनाए हैं और जो बाहर वाली साइड से पत्ती लाइट है उसमें हमने अंदर वाली साइड लाइट डार्क के ऊपर लाइट रेशे बनाए हैं। और इसी तरह से हमने टहनियाँ बनानी है और एक साइड आपने थोड़ा सा ब्लू कलर ज़्यादा दिखाना है ताकि ऐसे लगे कि वहाँ पर टहनी पर लाइट, जैसे हम किसी भी चीज़ पर लाइट डालते हैं और वो एक तरफ से लाइट दिखाई देती है चीज़ रोशनी पड़ने से। इसी तरह से हमने सारी जो टहनियाँ हैं वो बनानी है। और आपने इस बात का भी ख्याल ख्याल रखना है कि जो टहनियों का लाइट वाला कलर है वो एक साइड ही रखें आप, चाहे वो राइट साइड चाहे वो लेफ़्ट साइड हो। और इसी तरह से हमने टहनियाँ बनाकर ये जो पत्तियाँ और टहनियों वाला डिज़ाइन है वो तैयार कर लेना है। उसके बाद हम आपको फूल बनाना बताएंगे। जैसे आप देख रहे हैं कि हमने फूल में आ, लाइट आ, डार्क कलर जो बीच में है वो हमने महरून कलर लगाया है और बाहर वाली साइड है जो हम वो आ, कोई भी लाइट कलर आप लगा सकते हैं। और लाइट कलर से ही आप पत्तियाँ हैं जो वो मुड़ी हुई दिखाई देती है जैसे वैसे बना सकते हैं। जो ये पत्ती बना रहे हैं हम, ये भी हम इसी तरह से दिखाएँगे कि जैसे बाहर वाली साइड से ऊपर वाली साइड से गुलाब की पत्ती अंदर की तरफ़ को मुड़ी हुई होती है, इसी तरह से हमने सारी पत्तियाँ दिखानी हैं। वो आप लाइट कलर से, चाहे कोई भी लाइट कलर हो, उससे आप बना सकते हैं और बीच में जो कलर है वो आप डार्क ही रख सकते हैं, चाहे वो मैरून हो या पिंक हो या कोई भी मजेंटा कलर, कोई भी कलर हो, आप बीच में आप डार्क रख सकते हैं और बाहर वाली साइड आप लाइट कलर दिखा सकते हैं पत्ती के। और जहाँ पर आपने मुड़ी हुई पत्ती दिखानी है वो आप जो लाइट कलर है, चाहे वो वाइट है या कोई भी कलर है, वो आप मुड़ी हुई पत्ती जैसे दिखाएँगे आप, वहाँ पर आप वो अकेला ही कलर लगाएँगे, उसमें कोई जो बीच वाला कलर है वो मिक्स ना करें, ताकि वो पत्ती जो है हमें इस तरह से दिखाई दे कि वो पीछे वाली साइड उसकी जो नीचे वाली साइड है होती है वो मुड़ी हुई दिखाई दे। इसी तरह से हमने सारी पत्तियाँ जो है कंप्लीट कर लेनी है और जो बीच वाली पत्तियाँ हैं वो भी हमने इसी तरह से करनी है, लाइट और जो है मैरून कलर से। और जो पत्तियाँ हम जैसे मुड़ी हुई दिखाई देंगे बीच वाली साइड में भी, वो भी हमने ये हम जो दिखाई दे दे रहा है आपको, ये वाइट कलर नहीं है, ये आपको गोल्डन कलर में, चाहे आप गोल्डन येलो कलर में आप थोड़ा सा वाइट कलर मिला के आप लाइट कलर बना सकते हैं। जैसे क्रीम कलर बनाया है हमने, ये ये वाइट कलर नहीं है। और इसी तरह से हमने कोई भी कलर बना लेना है वो लाइट जो आपको अच्छा लगे। और उसी तरह से हमने ये मुड़ी हुई पत्तियों हैं जो इन पर भी यही कलर लगाना है और दूसरी पत्तियों पे भी यही कलर लगाना है हमने। और इसी कलर से हमने सारी पत्तियों की शेडिंग करनी है मैरून के साथ। और जहाँ पर आपको लगे कि पत्ती पे पे ज़्यादा डार्क कलर लगाना दिखाई दे, वहाँ पर आपने थोड़ा सा जो है मैरून कलर ज़्यादा दिखाई लगा सकते हैं आप, यानी कि वाइट कलर या फिर लाइट जो हमने क्रीम कलर बनाया है वो आप कम लगाएँ। और इसी तरह से हमने सारी पत्तियाँ बना लेनी है। और बाहर वाली साइड है जो पत्तियों की, वो हम मेहरून कलर से ही आउटलाइन करेंगे। और अगर आप चाहें तो आप गोल्डन थ्री से या फिर स्पार्कल कलर जो शाइनिंग वाले होते हैं उससे भी आप इसकी आउटलाइन कर सकते हैं बाहर। वो आपकी इच्छा है, जैसे आपको अच्छा लगता है वैसे आप कर सकते हैं। आप वाइट कलर से भी या फिर जैसे हमने ये क्रीम कलर डाला है, इससे भी आप आउटलाइन कर सकते हैं। ये आपकी इच्छा है, जैसे आपको अच्छा लगे उस तरह से आप मिक्सिंग कर सकते हैं। और इसी तरह से हमने सारी पत्तियाँ बनानी है और जो ये बीच वाली पत्तियाँ हमने उल्टी साइड से दिखाई है कि जैसे ये नीचे वाला भाग होता है जो पत्ती का वो दिखाई दे रहा है और इसका जो अंदर वाला भाग है वो थोड़ा डार्क दिखाई देता है, जैसे फूल की पत्तियों का वैसा होगा, वो अंदर वाली साइड है और ये बाहर वाली साइड है, इसीलिए हमने लाइट दिखाया है कि ये नीचे वाली साइड पत्तियों की दिखाई दे रही है। और इसी तरह से आपने सारी पत्तियाँ जो है कंप्लीट कर लेनी है और जो बीच वाला भाग है वो आपने महरून कलर से फिल कर लेना है और इस बात का आपने ख्याल रखना है कि आपने ये कलर है जो वो बहुत ही कम लगाने हैं, ज़्यादा मोटा नहीं होना चाहिए कलर। और एक बात हम आपको और बताना चाहते हैं कि जैसे आपको हमने वीडियो बना के दिखाई भी थी कि जैसे कलर हैं जो हमारे सॉफ्ट वाले, वो अब आने बंद हो गए हैं, पीछे से पता नहीं क्या प्रॉब्लम है, वो हमें अब मिल नहीं रहे, हमें अक्रेलिक कलर से ही पेंट करना होगा। और इस आप अगर आपको भी आपके शहर में भी ये प्रॉब्लम है आपके साथ तो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपके शहर में भी वो बंद हो गए हैं या हमारे यहाँ पंजाब में ही बंद हुए हैं और पीछे से कलर नहीं मिल रहे हैं और हम अक्रेलिक कलर से ही अब पेंट कर सकते हैं। और अक्रेलिक कलर है जो वो थोड़ा हार्ड हो जाते हैं क्योंकि वो सॉफ्ट कलर थे, फैब्रिक पे स्पेशल थे, इसलिए वो जो कलर थे वो अच्छी शेडिंग देते थे। पर अब हम जो एक्रेलिक कलर है वो आप थोड़े से पतले करके लगा सकते हैं, चाहे आप उसमें मीडियम डालें, चाहे आप थोड़ा पानी डालें, उसकी लेयर मोटी नहीं होनी चाहिए। और इसी तरह से हमने जो पत्तियाँ हैं छोटे फूलों की और छोटे फूल हैं वो हमने लाइट पिंक कलर से बनाए हैं, जहाँ आप पीच कलर भी कह सकते हैं इसे। और इसमें हमने वाइट कलर डाल के ये कलर बनाया है और जो फूल हैं सारे वो इसी तरह से बनाने हैं आपने। और बाहर वाली साइड इनकी आप लाइट कलर भी कर सकते हैं, अगर आप चाहें तो थ्री डी की इस्तेमाल भी कर सकते हैं आउटलाइन के लिए, वो आपकी इच्छा है जैसा आपको अच्छा लगे। और बीच में जो है वो वाइट और ब्लैक का बूर भर दीजिए, जैसे हम हर वीडियो में आपको बताते ही हैं, उसी तरह से ट्रिपल ज़ीरो या डबल ज़ीरो ब्रश से। और इस तरह से हमने सारा जो डिज़ाइन है वो इस, इसी तरह से कंप्लीट कर लेना है। अब हम आपको पक्षी जो है बना के बताएंगे।
पक्षी पे हमने ब्लू कलर लिया है, जो मोर पंखी कलर कहते हैं, वो वाला कलर है। और ऊपर वाली साइड हमने इसके वाइट कलर लगाया है और इसकी अच्छी तरह से मिक्सिंग कर देंगे। और जो नीचे वाली साइड है वो हमने जो फूल में कलर लगाया था लाइट येलो बनाकर, वो क्रीम कलर हमने लगाया है नीचे वाली साइड। और जो इसकी पैरों वाली साइड है उसमें थोड़ा सा आप डार्क कलर कर सकते हैं, वो आप चाहे गोल्डन येलो से कर दें या आ, कोई भी येलो कलर हो जो आपके पास, चाहे ब्राउन कलर हो, उससे आप कर सकते हैं। इसके नीचे वाला भाग जो है टांगों के नीचे वाला भाग, उस पर आप डार्क कलर कर सकते हैं। इसमें आपको ज़्यादा दिखाई नहीं देता होगा। और इसी तरह से हमने जो पंख है वो भी हमने वाइट और इसी कलर से बना देने हैं, ताकि वो जो ऊपर वाला भाग है पक्षी का उसके साथ अच्छी तरह से मैच हो जाएं। और इसी तरह से हमने ये सारा पक्षी बना के उसके बाद हमने इसकी चोंच बनानी है। और आँख आपको पिछली वीडियो में भी हमने यही पक्षी बना के बताया भी था। और इसी तरह से आपने इसकी टांगें बना देनी है, थोड़ी सी मुड़ी हुई बनानी है ताकि ये ऐसे लग रहा है कि उड़ रहा है। और इसी तरह से आपने इसकी चोंच बना देनी है, वो भी हमने लाइट जो कलर बनाया था उसी से बनानी है। और नीचे वाली साइड है जो चोंच की, वो थोड़ी डार्क दिखाने के लिए हमने थोड़ा सा ब्राउन कलर उसमें डाला है। और इस तरह से हमने जो ये सारा डिज़ाइन है वो कंप्लीट कर ली लेना है। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो शेयर ज़रूर किया कीजिए। और इसी के लिए हमारा जो।
I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no.